नमस्कार दोस्तों, Quriouswealth and QuriousBox में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम निफ्टी का एनालिसिस करके दिखाएंगे। जैसा कि लास्ट दो वीक से मैंने निफ्टी के बारे में आपको बताया था, ये दो वीक पहले का चार्ट आप सामने देख रहे हैं। मैंने बोला था यहाँ पे निफ्टी का फ्लैग ब्रेकआउट हुआ है और यहाँ से निफ्टी अपने नए हाइज बना सकता है। नीचे यहाँ पे जो आपको अभी चार्ट दिख रहा है ये निफ्टी का अपडेटेड चार्ट है, यानी कि ये जो कैंडल है ये करंट वीक की है जो हमको फ्लैग का ब्रेकआउट होने के बाद मिली थी। लास्ट वीक भी मैंने बताया था कि ये अपने हाइज के ऊपर ही क्लोज हुआ है, यहाँ से अपसाइड मोमेंटम अभी भी जारी रहेगा। तो अभी इस कैंडल के बाद निफ्टी में क्या आपका नज़रिया होना चाहिए, किस तरीके से आपको ट्रेड लेना चाहिए, वो मैं आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं। बहुत से ऐसे पैरामीटर्स मैं आपको दिखाऊंगा जो आपको सपोर्ट करेंगे नेक्स्ट वीक आपकी trading Strategy के लिए। निफ्टी के अंदर ऑप्शन की भी आप trading Strategy इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका मैंने एक DETAIL VIDEO बना के अपलोड किया है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है और यहाँ पे जो आई का सिंबल दिख रहा है उसमें भी आपको उस Strategy का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि मेरे इस चैनल में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, टेक्निकल इश्यूज आ रहे हैं, तो मैंने एक नया चैनल शुरू किया है Quriouswealth के नाम से। आप मेरे उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसका जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और यहाँ पे जो आई का सिंबल आता है वहाँ पे भी आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो लास्ट वीक भी मैंने जैसे बताया था कि मैक्स पेन जो लेवल था वो हमारा लास्ट वीक का लगभग पंद्रह हज़ार चार सौ, साढ़े चार सौ के आसपास घूम रहा था। इस वीक के लिए या इस वीक एंड के बाद हमारा वही जो मैक्स पेन लेवल है वो इंक्रीज होके पंद्रह हज़ार छः सौ पचास पे आ गया है, यानी कि ये अभी हमारे लिए क्रूशियल लेवल बन चुका है। इसके नीचे अगर मार्केट ट्रेड लेना शुरू कर देता है या सस्टेन करना शुरू कर देता है तो हमको मार्केट का ट्रेंड जो है वो रिवर्स होता हुआ नजर आएगा। चलिए अब मैं आपको डायरेक्टली निफ्टी के चार्ट पे लेके आया हूँ। ये निफ्टी का चार्ट आप देख रहे हैं। ये जो एक जोन, ये जो एक डाउन ट्रेंड फेब के मिड से हमारा चलना शुरू हुआ था, या उसके हिसाब से जो हमारा एक चैनल निकल के आया था शॉर्ट ड्यूरेशन के हिसाब से अगर मैं बात करूं, जिसमें lower highs and lower lows लग रहे थे। अप्रैल एंड में हमने उस चीज़ को ब्रेकआउट दिया था, हमारा हायर हाइज बना था और एक हायर लोज बना था। उसको ब्रेकआउट देने के बाद हमको लास्ट वीक में, यानी कि 28 मई की जो हमारी लास्ट वीक की कैंडल थी, उसने हमको न्यू हाई के ऊपर अपना क्लोजिंग दिया था।
मैं क्लोजिंग बोल रहा हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ न्यू हाई दिया था, मैं बोल रहा हूँ न्यू हाई का क्लोजिंग दिया था। इससे पहले वाला जो हमारा हाई क्लोजिंग था वो लगभग यहाँ पे आता था, लेकिन इस टाइम पे हमको नया हाई मिल गया था। लास्ट फ्राइडे को हमको फिर से एक नया हाई मिला है। इवन दो ये जो हाई कैंडल है आप देखेंगे वो रेड हमको नजर आ रही है, बट अगर आप इसको जूम करके देखते हैं तो आप देखेंगे कि जो हमारा प्रीवियस या फिर गुरुवार का जो एक्सपायरी डे का ओपन था उसके ऊपर ही इसकी क्लोजिंग हुई है। उसका जो लो है वो भी गुरुवार के लो के हिसाब से ऊपर था। तो ये एक हमारे लिए करंटली माइनर बुलिश सिग्नल अभी भी हमको मिल रहा है। हमारे लिए ट्रेंड रिवर्सल या फिर सोचने वाली बात तब हो जाएगी जब ये क्लोजिंग देगा हमको 15,600 के नीचे की। अब मैं आपको इसको वीकली चार्ट पे दिखाता हूँ। दोस्तों आप मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वहाँ पे डिटेल वीडियोस सारी की सारी मिलती रहें। इस चैनल में मैं टेक्निकल इशू की वजह से अपने मैं डिटेल एनालिसिस की वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। अगर आपको डिटेल एनालिसिस का वीडियो देखना है तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आपके या फिर आपके स्क्रीन के टॉप राइट कॉर्नर में जो आई का सिंबल आ रहा है वहाँ पे भी आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा।